हेलो एवरीवन, जय हिंद दोस्तों। मैं शुभम कुमार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं unacademy indradhanush पर। ये जो वीडियो मैं लेके आया हूं आपका ssc stenographer जो grade C and grade D exam का जो वैकेंसी आता है, ये उसके लिए डेडिकेटेड है। इसमें मैं आपको कंप्लीट डिटेल्स बताने वाला हूं ssc stenographer का, और मैं ये भी बताने वाला हूं कि ये जो आपका एग्ज़ाम है किस लिए इतना इम्पोर्टेंट है। लोग इसको इतना अंडर रेट करते हैं, पर अगर आप जो इसकी तैयारी करें ठीक ढंग से तो एक कम कैलिबर का लड़का भी, मतलब कि जो अपने आप को थोड़ा एवरेज स्टूडेंट मानता है, वो लड़का भी इस एग्ज़ाम को ईजिली निकाल सकता है और आप एक रेप्यूटेड ssc cgl level का जॉब पा सकते हैं। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। अगर जो आप कोई जॉब का प्रयास कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि नहीं मैं थोड़ा सा पीछे रह जाता हूँ, तो आप ssc stenographer के लिए तैयारी कर सकते हैं। ये बेस्ट पोस्ट होता है, बेस्ट एग्जाम। इसका कटऑफ थोड़ा सा कम जाता है, बहुत थोड़ा सा नहीं, आपका सीजीएल ये सब के तुलना में बहुत कम जाता है, क्योंकि बहुत कम लोग हैं जो स्टेनोग्राफर के लिए शॉर्ट हैंड वगैरह सीखते हैं। ठीक, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, मैं आपको एक एक डिटेल, कंप्लीट डिटेल देने वाला हूं और ये डिटेल्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। अगर जो आप ssc stenographer की तैयारी करना चाहते हैं या अगर आप ssc stenographer के बारे में कुछ नहीं जानते हैं तो ये वीडियो देख लीजिए। वीडियो के बाद कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होगा आपको स्टेनोग्राफर के लिए। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। मैं अपना परिचय दे देता हूँ। मैं शुभम कुमार हूँ। ssc cgl 2021 के अंदर ऑल इंडिया रैंक 15 मैंने हासिल किया है। ठीक है, इस वीडियो में आपको क्या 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 बताया जाएगा ssc stenographer exam के लिए। पोस्ट डिटेल्स आपको बताऊंगा मैं, सैलरी बताऊंगा। सैलरी मैंने सेकंड पॉइंट पे इसलिए रखा है क्योंकि सैलरी जो होता है आपका बिगेस्ट मोटिवेशन होता है। अगर जो आपको सैलरी नहीं बताया जाएगा तो फिर लगेगा कि पता नहीं क्या एग्जाम है, ग्रेड सी ग्रेड डी दे रहा है। ग्रेड सी ग्रेड डी का मतलब यहाँ लोग समझ लेते हैं कि ग्रुप सी और ग्रुप डी लेवल का जॉब है। ग्रुप सी और ग्रुप डी लेवल का जॉब नहीं है। चलिए वीडियो में आगे ध्यान से देखिए। इसमें मैं आपका वैकेंसी कट ऑफ वगैरह डिस्कस करूंगा, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन डिस्कस करूंगा, एज लिमिट, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और complete information about steno shorthand जो होता है, जिसमें शॉर्ट हैंड या स्टेनोग्राफर जो शॉर्ट हैंड का ही इसमें एग्जाम लिया जाता है, मेन इसमें यही है। तो इसके बारे में मैं वीडियो के लास्ट में कंप्लीट डिटेल बताऊंगा, ठीक, क्या है, कैसे है, आपको कैसे सीखना है, कहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो में बने रहिए। फर्स्ट तो देखिए, आपका जो ssc कैलेंडर आया है, ssc का रिवाइज्ड कैलेंडर आया है, ठीक, 18 मई को आया है। इसमें 18 मई को आया है। इसमें आपका स्टेनोग्राफर जो grade C and D examination 2023 है, इसका आपका एग्जाम अक्टूबर नवंबर 2023 में एक्सपेक्टेड है। ठीक, आज 26 में हो चुका है, 26 में या 27 में, एक मिनट, आज जो मैं जब वीडियो बना रहा हूँ तो ये आपका 27 में हो चुका है, ठीक, 27 में। और अगर जो आप देखें अक्टूबर नवंबर, तो आपका जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर, 5 से 6 महीने आपके पूरा है। अगर जो आप तैयारी करना चाहें ssc stenographer के, तो आपके लिए ये इतना टाइम सफिशियंट है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। आपका देखिए सबसे पहले पोस्ट डिटेल्स देख लीजिए। पोस्ट डिटेल्स क्या है कि आपका जो स्टेनोग्राफर जो दो टाइप का है ना, ग्रेड सी और ग्रेड डी लिखता है, ठीक। तो ग्रेड सी और स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और ग्रेड डी जो लिखता है, आप उसको ग्रुप सी लेवल और ग्रुप डी लेवल का जॉब नहीं समझे। स्टेनोग्राफर का जो ग्रेड सी है वो आपका 4600 और 4200 ग्रेड पे का जॉब है, ठीक। ग्रुप बी नॉन गजेटेड, ये ग्रुप बी का पोस्ट है स्टेनोग्राफर ग्रेड सी। अब अगर इसको आप हल्के में नहीं लीजिए, 4600 और 4200 ग्रेड पे मतलब ये सीजीएल लेवल का जॉब हुआ। अगर जो आप स्टेनो भी क्लियर करते हैं तो आप सीजीएल के इक्विवेलेंट बैठेंगे, ठीक। और स्टेनोग्राफर ग्रेड डी अगर जो कवर करते हैं आप, ये अगर जो आप निकालते हैं तो आपका 2400 ग्रेड पे का जॉब है। 2400 ग्रेड पे मतलब आप समझ लीजिए कि आपका जो सीजीएल में टैक्स असिस्टेंट है, इनकम टैक्स में सीबीडीटी और सीबीआईसी, इनकम टैक्स और एक्साइज डिपार्टमेंट में उसके इक्विवेलेंट है। अभी जो पीएएसए की वाली वैकेंसी आई है उसके इक्विवेलेंट है। तो 2400 का ग्रेड पे भी कम नहीं है, ठीक। ये आपको समझना जरूरी था कि कौन सा पोस्ट का आप एग्जाम दे रहे हैं, मतलब ग्रुप सी और ग्रुप डी ना समझ ले, ये ग्रुप बी और ग्रुप सी लेवल का जॉब है जो कि एक बहुत रेस्पेक्टेड पोस्ट है। अगर जो आप as a group B join करते हैं तब तो खैर भौकाल ही है, ग्रुप सी भी एक रिस्पेक्टेड पोस्ट है, ठीक। तो स्टेनोग्राफर के बाद आपको पोस्ट जो मिलने वाली है वो बढ़िया है। सेकेंड मोटिवेशन सैलरी। सबसे पहले आपका मैं सैलरी बता देता हूँ कि आप अगर जो स्टेनो का एग्ज़ाम क्लियर करते हैं तो आपको क्या सैलरी मिलेगी करेंट सिनेरियो में, ठीक है। ये देखिए आपका जो ग्रेड पे है, अगर जो आप 2400 ग्रेड पे स्टेनोग्राफर ग्रेड सी में सेलेक्ट होते हैं तो सैलरी, 4200 ग्रेड पे पर सेलेक्ट होते हैं तो सैलरी, 4600 ग्रेड पे पर सेलेक्ट होते हैं तो सैलरी। 2400 ग्रेड पे का जो स्टार्टिंग बेसिक है 25,500, 4200 का 35,400, 4600 का 44,900। डीए जो अभी करंट रेट चल रहा है 42% का, तो इसके हिसाब से बेसिक का डीए हमने निकाल लिया, ठीक। HRA 27%। ये देखिए आप एक चीज़ समझ लीजिए, HRA जो मैं है एक सिटी का ले रहा हूँ। एक सिटी मतलब कि आपका जो मेट्रो सिटीज है, कलकत्ता, मुंबई, दिल्ली, बॉम्बे, बेंगलोर, ये सब कुछ 2-3 सिटी और आते हैं जो कि एक सिटी में आते हैं, ठीक। अगर जो आप बाई सिटी लेंगे, बाई सिटी में पोस्टिंग होगा जैसे पटना, लखनऊ वगैरह, तो इसमें आपको HRA जो है 18% मिलेगा। और जेड सिटी में अगर जो पोस्टिंग होगा, छोटे सिटी में पोस्टिंग होगा, तो HRA जो है आपका 9% बनेगा। तो उसके हिसाब से आप HRA का डिफरेंस घटा सकते हैं, ठीक।
कोई HRA का डिफरेंस आप घटा दीजिए। उसके बाद आप समझिए आपको TPT allowance, तो मैं जो बता रहा हूँ आपको एक्स ग्रेड की सिटी में बता रहा हूँ, इस चीज़ पे ध्यान दीजिएगा। HRA का डिफरेंस 9% सीधा सीधा घटा दीजिए अगर जो आप बाई ग्रेड में होते हैं तो आप कर सकते हैं। 25,500 का 9% मान लीजिए कि 2,500 के लगभग में, तो आप अपनी सैलरी में से यहाँ 2,500 घटा दीजिए अगर बाई में पोस्टिंग होगा। जेड में पोस्टिंग होता है 2,500 और घटा दीजिए, ठीक। इस ढंग से आप अपना सैलरी कैलकुलेट कर सकते हैं बाई सिटी और जेड सिटी का, ठीक है। HRA जो है आपका 27% के हिसाब से 2400 GP पे 6885 बन रहा है, 4200 ग्रेड पे पे 9558 बन रहा है, 4600 ग्रेड पे पे 12123 बन रहा है। TPT allowance जो है आपका वो आपका एक्स ग्रेड की सिटी में 3600 बनेगा और जो लोअर जो सिटी होते हैं उसमें 1800 बनता है। TPT का एक विशेषियत ये है कि आपका TPT पे DA मिलता है। जो रेट चल रहा है, जैसे DA का जो रेट चल रहा है 42%, तो ये TPT पे भी आपका DA चलेगा। मतलब 3600 का जो TPT है उस पर 1512 रुपये का TPT DA आपको बन रहा है, ठीक। तो ग्रॉस जो है आपका 2400 ग्रेड पे की जॉब पे 48,207 के लगभग में बन रहा है अभी, 4200 ग्रेड पे पे 64,934 बन रहा है और 4600 ग्रेड पे पे 80,993 बन रहा है, ठीक। ग्रॉस कितना अच्छा बन रहा है। इसके बाद जो डिडक्शन होता है आपका, आपकी सैलरी में से NPS का कटता है 10% बेसिक प्लस DA। मतलब अगर जो आप 2400 ग्रेड पे की जॉब ज्वाइन करते हैं तो 3621 आपका NPS बनेगा, 4200 में 5027 और 4600 में 6376। CGHS का डिडक्शन 600 650, इसका 250। अच्छा 2400 यहाँ सॉरी 2400 GP पे 250, मतलब कि यहाँ 400 का डिफरेंस, आप इसमें से 400 सैलरी ऐड कर लीजिए, ठीक। और 4200 ग्रेड पे पे 450 कटता है और 4600 ग्रेड पे पे 650 कटता है। CGGIS ये आपका, अच्छा एक चीज़ और गलती कर दी, 2400 ग्रेड पे पर 30 है, ठीक, और 4200 और 4600 ग्रेड पे पर 60 है, ठीक। 30 रुपये का डिफरेंस है, कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है, ये गलती कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक। तो CGIS, तो आपका जो डिडक्शन होता है ना, NPS, CGHS, CGIS, ये डिडक्शन होगा और नेट सैलरी जो होगा आपका ग्रॉस में से टोटल डिडक्शन घटा के, तो आपका जो देखिए 2400 ग्रेड पे पे 2400 ग्रेड पे पे लगभग लगभग आपके 44,000 की सैलरी बन रही है इन हैंड। आपको जो डिडक्शन हो के आएगा इन हैंड 44,000 की सैलरी बन रही है, ठीक। 4200 ग्रेड पे पे आपका 59,401, मतलब 59.5 के 59,500 की सैलरी बन रही है। और 4600 ग्रेड पे तो भाई पूछो मत, आपका 74,000 के लगभग में सैलरी बन रही है अभी, ठीक। तो आप जिस पोस्ट को इतना हल्के में ले रहे थे स्टेनो, इसका मैंने सैलरी सबसे पहले इसलिए बताया है ताकि आपको समझ में आए कि जिसको आप हल्के में ले रहे हैं ना भाई, वो हल्का नहीं है, वो बॉम्ब है। अगर जो आप स्टेनो की भी नौकरी लेते हैं ना, तो आप इतना अच्छा सैलरी पाएंगे कि आपका परिवार बहुत अच्छे से चल पाएगा, ठीक है। और एक रेस्पेक्टेबल जॉब है। ग्रुप ग्रेड सी और ग्रेड डी जो दिया हुआ है वो कंफ्यूज करने के लिए आपको दिया हुआ है। सैलरी स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा। एनपीएस में एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ और एनपीएस में 10% जो बेसिक प्लस डीए जो एनपीएस अकाउंट में आप देंगे, और बेसिक प्लस डीए का 14% जो है आपकी गवर्नमेंट देती है, वो आपके एनपीएस अकाउंट में, ठीक। तो ये आपका एनपीएस अकाउंट में भी अच्छा खासा पेमेंट जाएगा। जैसे आप एनपीएस अकाउंट में अगर जो 2400 ग्रेड पे गए हैं तो 3621 रुपया आप दे रहे हैं, तो लगभग लगभग 5000 गवर्नमेंट देगी। तो मतलब आपके एनपीएस अकाउंट में 2400 ग्रेड पे ही पे लगभग 8000 जमा होगा एक मंथ में, ठीक। 4600 पे तो ये लगभग लगभग 15,000 के लगभग में जमा होगा आपके एनपीएस अमाउंट में पर मंथ, ठीक। तो 15,000 जो कितने प्राइवेट में जगह में तो 15,000 तो सैलरी होती है, और आपका 15,000 सिर्फ एनपीएस अकाउंट में जाएगा। तो देख सकते हैं कि कितना जॉब है, कितना सैलरी है स्टेनो का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आपका ये देखिए सीजीएल 2022 के अंदर, सीजीएल 2022 नहीं, स्टेनो 2022 के अंदर जो एग्जाम हुआ था, स्टेनो 22 का एग्जाम हुआ, अभी प्री का एग्जाम हुआ है और उसका स्किल टेस्ट का एग्जाम हो चुका है, बट स्किल टेस्ट का अभी रिजल्ट नहीं आया, फाइनल रिजल्ट नहीं आया है। बट स्टेनो 2022 के अंदर जो वैकेंसी आई थी ना, वो आपका ग्रेड सी का 389 था और ग्रेड डी का 3571 था। तो अगर जो आप इसको ऐड कर दें तो 9 1 10 8 7 15 1 16 5 3 8 1 9 3960, लगभग लगभग 4000 वैकेंसी थी, ठीक। 4000 वैकेंसी को आप स्टेनो के एग्जाम में कम नहीं समझे। आपका सीजीएल के अंदर 7000 वैकेंसी आ रहा है, chsl के अंदर 5-6 हज़ार के लगभग में वैकेंसी आ रहा है, इस बार तो और 1600 वैकेंसी आई है। तो ये जो स्टेनो का एग्जाम वैकेंसी 4000 होता है ना, मैं कहूँगा अगर 4000 के 2000 जगह 2000 भी हो गए नहीं स्टेनो की वैकेंसी, तो भी बहुत ज़्यादा है। क्योंकि इसका मेन रीजन यही है कि स्टेनो के एग्जाम में आपको क्लियर करना पड़ता है शॉर्ट हैंड। शॉर्ट हैंड ऐसा नहीं है कि बहुत डिफिकल्ट है, बहुत आसान चीज़ है, पर वो उबाऊ होता है, मोनोटोनस होता है, एक ही तरह का वर्क आपको रोज करना होता है, तो लोग उसको छोड़ देते हैं। मतलब अगर जो आप रेशियो देखें ना, तो 100 स्टूडेंट के अंदर एक स्टूडेंट भी स्टेनो नहीं सीखता है, ये सीखने जाता ही नहीं है। अगर जो सीखने भी गया ना, तो अगर 50 लोगों की क्लास स्टेनो की शुरू हुई है किसी टीचर के पास, ऑफलाइन टीचर से पूछ ले, तो लास्ट जाते जाते 5 से 10 स्टूडेंट उसके पास बचते हैं। ये लोग सीखने के क्रम में ही भाग जाते हैं। ऐसा नहीं है टफ है, सिर्फ उबाऊ है, इस कारण से लोग इतना समय बैठना नहीं चाहते हैं। तो मतलब आप ये समझिए कि 1000 स्टूडेंट में 4 से 5 स्टूडेंट ही ऐसे हैं जो स्टेनो सीखते हैं। तो आपका जो फॉर्म भी उसी लेवल में भराता है। अगर लोग फॉर्म भर भी दिए तो वो स्टेनो नहीं क्लियर कर पाते हैं। और अगर जो आप स्टेनो का अच्छे से तैयारी करेंगे, शॉर्ट हैंड अच्छे से सीखेंगे, तो आपका कंपटीशन जो है ना यहाँ स्टेनो में सबसे ज़्यादा मतलब इम्पोर्टेंट मैं यही बताने आया हूँ कि इसमें कंपटीशन बहुत कम होता है, बहुत कम होता है। आपका CGL CHSL को तो कोई भी दे सकता है, पर स्टेनो का एग्जाम सिर्फ वही दे सकता है जिसने शॉर्ट हैंड सीख रखी हो और शॉर्ट हैंड में महारत हासिल कर रखी हो, इसलिए इसका कट ऑफ लो जाता है। कट ऑफ जैसे देख लीजिए कि आपका जो हुआ क्या था कि 200 मार्क्स का एग्जाम था, 200 ये आपका मार्क्स का एग्जाम है स्टेनो का, CGL steno 2022 के अंदर आपका 200 मार्क्स का एग्जाम है। और इसमें से आपका SC का कट ऑफ देखिए, ये आपका ग्रेड C के लिए मतलब 4600 GP और 4200 GP के लिए आप देखिए कि आपका SC का कट ऑफ 114, ST का कट ऑफ 105 आउट ऑफ 200, 200 में से। OBC का कट ऑफ 129, EWS का कट ऑफ 130, UR 130 और OH 87, HH 40, VH 33। अब एक बात बताइए, यहाँ आप UR का कट ऑफ उठाइए 130, ठीक, सिंगल एग्जाम है स्टेनो प्लस उसके बाद फिर स्किल टेस्ट है। स्टेनो वाले एग्जाम में मेंस नहीं था अब तक। तो एक बात बताइए, 130 नंबर कुछ ज़्यादा है क्या 200 नंबर के एग्जाम में? 200 नंबर के एग्जाम में अगर जो आप 4600 ग्रेड पे या 4200 ग्रेड पे का एग्जाम CGL का देखें ना, तो 200 के एग्जाम में लगभग लगभग लोगों को 160-65 स्कोर पर करना पड़ता है मेरिट बनने के लिए, ठीक। और उससे पेपर इसका थोड़ा सा लो होता है, और फिर भी आपको 130 के नंबर में और सिंगल एग्जाम में रिजल्ट दे रहा है, ये बहुत बड़ी बात है भाई। इसको आप हल्के में ना लें। अगर जो आप OBC category के हैं तो 129, EWS 130, ठीक। तो अगर जो आप कैटेगरी का रिजर्वेशन नहीं भी है, OBC EWS UR के लगभग में है, ठीक, तीनों का कट ऑफ करीब करीब सेम जा रहा है अब, तो आपको 130 नंबर, 130 नंबर बहुत कम होते हैं, क्योंकि आपको अगर यही स्कोर 160 से 70 लाख के भी लोगों को 4600 ग्रेड पे नहीं मिलता है इन कैटेगरियों में, ठीक। तो आपको 4600 ग्रेड पे और 4200 ग्रेड पे के लिए मात्र 130 जा रहा है। इसके बाद अगर जो आप 2400 ग्रेड पे वाला देखें, स्टेनोग्राफर ग्रेड सी का देखें, तो इसका तो कट ऑफ तो देखिए ही मत, OBC 96, EWS 90, UR 108, SC ST 76 63, ठीक, बाकी कैटेगरी और कम है एकदम। तो ये जो आपका 2400 ग्रेड पे का एग्जाम आपको 50% से कम मार्क्स स्कोर करने पे आपको 2400 GP का कट ऑफ क्लियर कर लेते हैं।
ठीक, तो इसलिए मैंने CGL steno 2022 का कट ऑफ आपको दिखाया, ये आपका जो रिजल्ट आया था, क्योंकि आप समझ पाएँ, आप एक मोटा मोटी आंकड़ा लगाएं, CHSL CGL से कट ऑफ से कंपेयर करें स्टेनो का, और देखेंगे ना तो CGL CHSL में जो चीज़ आपको 150 नंबर पे मिलेगी ना, वो यहाँ 120 नंबर पे मिलेगी। 30 से 40 नंबर 35 नंबर का डिफरेंस खड़े रहेगा आपका SSC steno और SSC CGL और CHSL exam में। रीजन यही है कि स्टेनो बहुत लोग कम लोग करते हैं, तैयारी ही नहीं करते हैं, अगर तैयारी भी करते हैं तो मोनोटोनस होता है, उबाऊ होता है, तो लोग छोड़ देते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। ठीक, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन ये जो मैं बता रहा हूँ या जो मैंने कट ऑफ भी डिस्कस किया, ये स्टेनो 2022 का है। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन भी ये स्टेनो 2022 के का जो जैसा हुआ है। May be CHSL CGL exam का पैटर्न चेंज हुआ है थोड़ा सा, तो हो सकता है कि स्टेनो का भी चेंज हो जाए, बट कितना भी पैटर्न चेंज हो जाए कट ऑफ तो कम ही जाएगा जैसा हर बार जाता है। ठीक, 22 के पैटर्न में क्या था कि जनरल इंटेलिजेंस के 50 क्वेश्चन थे, जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन थे और इंग्लिश का 100 क्वेश्चन था। इंग्लिश का थोड़ा सा वेटेज जो है स्टेनो में हमेशा ज़्यादा रहा है, तो आप अगर जो स्टेनोग्राफर का करेंगे तो आपको इंग्लिश पे फोकस थोड़ा ज़्यादा करना पड़ेगा। ठीक, उसके बाद फिर <clears throat> अभी तक तो ऑब्जेक्टिव जो था 0.25 मार्क्स का था, मे बी अब सब एग्जाम में 1/3 का ऑब्जेक्टिव का निगेटिव मार्किंग चल रहा है, तो हो सकता है इसका भी पैटर्न चेंज हो। मैं ये वीडियो इसलिए ला रहा हूँ ताकि आपको मोटा मोटी समझ में आए कि स्टेनोग्राफर क्या है, कैसे होता है और कितना ईजी है, कितना ईजीएस्ट एग्जाम है जिसको आप लोग इग्नोर करते हैं और इग्नोर करने के कारण आप CGL CHSL में धक्के खाते रहते हैं। और जो बंदा स्टेनो की तैयारी करता है वो आराम से स्टेनो लेता है और मस्त आराम की जॉब करता है। स्टेनोग्राफर के जॉब में काम भी बहुत कम है, क्योंकि उसमें मेनली क्या है कि लीगल मैटर देखा जाता है, कोर्ट वगैरह से रिलेटेड, तो किसी भी ऑफिस में ये लीगल मैटर थोड़ा कम ही होता है। ठीक है, एज लिमिट देख लीजिए, आपका ग्रेड सी का जो पोस्ट है 4600 ग्रेड पे वाला, उसका एज लिमिट 1830 है, और ग्रेड सी का जो पोस्ट है उसका एज लिमिट 18 से 27 है, ग्रेड डी वाला पोस्ट जो 2400 ग्रेड पे वाला है। ठीक, एज रिलैक्सेशन आपको OBC में 3 साल का मिलता है, SC ST में 5 साल का मिलता है, PWD में और ज़्यादा मिलता है। ठीक, PWD में भी OBC SC ST इस ढंग से देखा जाता है। एज रिलैक्सेशन आप नोटिस में देख लीजिए, 3 साल का OBC का रिलैक्सेशन मतलब कि अगर जो वो सी के लिए दे रहा है तो इसका 30 मतलब 30 33, OBC 33 तक दे सकता है, SC ST 35 तक दे सकता है। इन सब चीज़ों को समझिए। ठीक, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन स्टेनो में आपको 4600 ग्रेड पे का जो जॉब है वो सिर्फ 10+2 पर मिल रहा है। 10+2 के इक्विवेलेंट पोस्ट है, ठीक। आपको इसके लिए ग्रेजुएशन नहीं चाहिए। अभी तक स्टेनो 22 के अंदर तक 10+2 का इक्विवेलेंट पोस्ट है। आप देख सकते हैं SSC नोटिस का है, इसमें बोल क्या रहा है, ठीक। और कंप्लीशन ऑफ 12th standard और equivalent examination as proof of having acquired the minimum educational qualification on और बिफोर इतना, ये स्टेनो 22 के अंदर है। मतलब आपका 12th खोज रहा है। आप इसको एक बार पढ़ लीजिए अच्छे से स्क्रीनशॉट लेके क्या क्या बोल रहा है। बट 10+2 ही खोज रहा है, इसमें सिर्फ 10+2 खोज रहा है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में स्टेनो में। तो ये भी बहुत बड़ी अच्छी चीज़ है कि आप स्टेनोग्राफर 10+2 में ही बन सकते हैं, इंटर के बाद ही बन सकते हैं, आपको ग्रेजुएशन का वेट नहीं करना है, ठीक। इसके बाद आइए detail information about short hand steno, ठीक। शॉर्ट हैंड अगर जो आप स्टेनोग्राफर का एग्जाम देते हैं ना, तो आपको शॉर्ट हैंड या स्टेनो क्लियर करना पड़ेगा, ठीक। शॉर्ट हैंड या स्टेनो क्लियर करना पड़ेगा। शॉर्ट हैंड स्टेनो क्या है, ये एक अलग प्रकार का लैंग्वेज है। जैसे आप हिंदी पढ़ते हैं, इंग्लिश पढ़ते हैं, इसी तरह से शॉर्ट हैंड या स्टेनो जो है, शॉर्ट हैंड जो है वो एक लैंग्वेज है, ठीक। इसमें बेसिकली क्या होता है कि जो जैसे ABCD है या क ख ग घ है, क ख ग घ है, इसको दूसरे फॉर्म में डिनोट किया जाता है। एक लाइन कुछ इस ढंग का, कुछ इस ढंग का, कुछ ऐसा लाइन के ऊपर बिंदु दे दिया तो इस ढंग का ए हो गया, बी हो गया, क हो गया, ख हो गया। मुझे नहीं पता है कि क्या लाइनिंग होती है, बट मैंने ये देखा है तैयारी करते टाइम जो दोस्त लोग करते थे तो उसमें बहुत कोडिंग टाइप का लैंग्वेज होता है, क ख ग घ ऐसे करके पूरा चलता है। और होता क्या है कि राम आपको लिखना है तो आप लिखेंगे राम, और वो सिर्फ एक ऐसा किया, एक ऐसा किया, वो मान लीजिए कि राम। ये मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ कि जो इतना बड़ा आप लिखेंगे वो सिर्फ दो पॉइंट करके, दो बिंदु करके राम उसका लिखा जाता है। तो इसका यूज क्या होता है ना शॉर्ट हैंड का, जब आप मतलब SSC छोड़ के आपका शॉर्ट हैंड का वैकेंसी कोर्ट में ज़्यादा आता है। कोर्ट में होता क्या है कि जब जज वगैरह स्पीच दे रहा है या फिर पत्रकारिता के क्षेत्र में जब जल्दी जल्दी अब जज स्पीच दे रहा है तो वो तो रुक रुक के आपको लिखवाएगा नहीं, वहाँ पे आपको जल्दी से लिखना होता है। तो अगर जो आप शॉर्ट हैंड का स्पीड आपका तेज है ना, तो जज जितना स्पीड में बोलेगा ना आप उसको एक पेपर में तुरंत के तुरंत लिख सकते हैं। जज बोलते जाएगा, आप उसको लिखते जाएंगे। तो इस टाइप का जॉब रहता है। और जो अन्य डिपार्टमेंट है, जो SSC का डिपार्टमेंट में है, उस पर क्या होता है कि अगर जो कोर्ट से रिलेटेड मैटर है तो उसमें कुछ स्टेनो में लिखा हुआ है तो उसको आपको ट्रांसलेट करके हिंदी में या इंग्लिश में कर देना है। ये चीज़ है। तो वर्क प्रोफाइल एकदम आसान है, कोई टेंशन वाला जॉब नहीं है, बहुत आराम से रहते हैं स्टेनो लोग, ठीक, जहाँ तक मैंने अभी देखा है, ठीक। इसमें क्या है कि आप देखिए कि the candidate क्या है, स्किल टेस्ट का ये जो क्या है, the candidate who are shortlisted in the computer based examination will be required to appear in the skill test. अगर जो आपने computer based examination cut off clear कर लिया है तो आपको स्किल टेस्ट दिया जाएगा, ठीक। स्किल टेस्ट में क्या करना है, the candidate will be given dictation for 10 minutes. Dictation मतलब आपको देखिए, जब आप एग्जाम क्लियर करेंगे ना, स्किल टेस्ट के एग्जाम में जाएंगे तो आपको 10 मिनट के लिए कुछ या तो ऑडियो बजा दिया जाएगा, नहीं तो कोई बंदा 10 मिनट तक बोलेगा। पर होता क्या है कि 10 मिनट तक ऑडियो बजा दिया जाता है, ठीक, और आपको उसको 10 मिनट में उसको लिखना है। 10 मिनट तक वो कंटिन्यू चल रहा है, आपको 10 मिनट तक उस डिक्टेशन मतलब भाषण को सुन के आपको उसको लिखना है, इंग्लिश या हिंदी जो भी आपने ऑप्ट किया होगा एप्लीकेशन भरते टाइम, फॉर्म भरते टाइम। अब स्पीड जो है 100 word per minute for post of stenographer, मतलब आपका जो सी ग्रेड के लिए जो देते हैं तो उसमें 100 वर्ड पर मिनट है, और जो डी ग्रेड देते हैं तो उसमें 80 वर्ड पर मिनट है स्टेनोग्राफर ग्रेड पी। अगर जो आपने स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और ग्रेड सी डी दोनों के लिए पार्टिसिपेट किया है, दोनों के लिए आप का कट ऑफ क्लियर हुआ है, तो आपसे ये दो बार लिया जाएगा, 10 मिनट दिया जाएगा, 100 वर्ड पर मिनट और 80 वर्ड पर मिनट है, ठीक। अब जो आपने उसको लिख लिया है ना, उसको पढ़ने के लिए थोड़ा आपको टाइम दिया जाएगा बीच में, ये होता है। उसके बाद आपको एक दूसरे कमरे में ले जाया जाएगा जहां कंप्यूटर होगा। अब जो आपने जो पेज पे जो लिखा है ना, उसको आपको कंप्यूटर पे टाइप करना है, ठीक। स्टेनोग्राफर ग्रेड डी के लिए इंग्लिश अगर जो आपका मीडियम है तो आपको 50 मिनट मिलेगा, ठीक। और अगर जो आपका हिंदी मीडियम है तो हिंदी में लिखे हैं तो आपको 65 मिनट मिलेगा। ग्रेड सी के लिए इंग्लिश के लिए 40 मिनट लगेगा और ग्रेड सी वाले हिंदी के लिए आपको 55 मिनट मिलेगा। मतलब समझ रहे हैं स्टेनो का स्पीड देखिए कि कितना फास्ट होता है। 10 मिनट वाले चीज़ को आपको टाइप करने के लिए 50 मिनट और 65 मिनट दिया जाए। इसका मतलब समझिए कि स्टेनोग्राफर क्या चीज़ है। स्टेनोग्राफर सिर्फ कोडिंग है। तो ये एग्ज़ाम आपको क्लियर करना है। आपका जो फर्स्ट एग्ज़ाम होता है ना, मैथ इंग्लिश रीजनिंग जीएस वाला, वो बहुत आसान होता है, उसका कट ऑफ भी ज़्यादा नहीं जाता है। आपको मेन ये वाला एग्ज़ाम क्लियर करना है। और ये वाला एग्ज़ाम मैंने पहले भी बताया इस वीडियो में कि ये कुछ टफ नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा उबाऊ होता है। आप जैसे क ख ग घ सीखे थे बचपन में, ए बी सी डी सीखे थे, उस चीज़ को आपको फिर से सीखना पड़ेगा। एक पूरा का पूरा लैंग्वेज बेसिक से लेके हाई लेवल तक सीखना पड़ेगा आपको। दिए गए मतलब कि जो बोला जा रहा है उसको अपने स्टेनो में कन्वर्ट करना और स्टेनो से फिर ट्रांसलेट करके उसको इंग्लिश या हिंदी में भी कन्वर्ट करना है। तो मेन इशू ये है।
कि ये उबाहू हो जाता है, इस कारण से लोग छोड़ देते हैं। अगर जो आप इसको अच्छे से मन से 6 महीने 8 महीने प्रैक्टिस करें ना, तो स्टेनोग्राफर एकदम निकाला जा सकता है, आपका स्पीड बन जाएगा, बस आपका डेडिकेशन होना चाहिए। ठीक, तो आपने को मैंने सारा चीज़ बता दिया कि क्या है, क्यों है, कैसे है, आपका कट ऑफ वगैरह कितना कम जाता है, तो आप उस ढंग से देख सकते हैं, आप इस पर विचार कर सकते हैं। 6 एग्ज़ाम से 5-6 महीने पहले वीडियो इसीलिए बनाया गया है ताकि आप इस पर फोकस करें, आप समझें कि ये क्या चीज़ है और कितना इम्पोर्टेंट है। आपको सैलरी मैंने इसीलिए बता दिया, ठीक। और इसमें एक चीज़ और देख लीजिए, candidate who opt to take the secondary test, जो स्टेनोग्राफर का जो टेस्ट है, अगर जो आप हिंदी में ऑप्ट कर रहे हैं, अगर आप हिंदी में ऑप्ट कर रहे हैं तो आपको डिपार्टमेंट ज्वाइन करने के बाद आपको इंग्लिश में सीखना पड़ेगा 2 साल के अंदर तक। अगर जो आप इंग्लिश में ज्वाइन सीख दिए हैं तो आपको हिंदी वाले में सीखना पड़ेगा, ठीक। ये पर डिपार्टमेंट के ज्वाइन करने के बाद है, डिपार्टमेंट ज्वाइन करने के बाद का प्रोसेस है, ईजी होता है ये सब एग्जाम, कुछ ऐसा टफ नहीं होता है, पर फिर भी आप जानकारी ले लीजिए, ठीक है। तो मैंने करीब करीब कंप्लीट डिटेल्स बता दिया आपका स्टेनो का, और इससे रिलेटेड कुछ अन्य जानकारी चाहिए होगा तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं टोटल और भी इंफॉर्मेशन दे दूंगा। ऐसे ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है, तो हमसे जुड़े रहिए unacademy indradhanush पर, ठीक। बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।